गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम कण्व वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने महाजनपद काल, जैन व बौद्ध धर्म का काल और आपका इतिहास किसे कहते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता, इन सब के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त की थी। इसी प्रकार हमने मगध महाजनपद का जो सबसे शक्तिशाली वंश था मौर्य वंश, उसके चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक मौर्य, सब के बारे में जानकारी प्राप्त की और हमने सातवाहन वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब हम पढ़ेंगे कण्व वंश। ठीक है, तो देखिएगा कण्व वंश या काण्व वंश या फिर इसे कारवायण वंश भी कह सकते हैं। यह लगभग 73 ईसा पूर्व से 28 ईसा पूर्व या फिर कहीं कहीं पर 75 ईसा पूर्व से 30 ईसा पूर्व भी बताया गया है। शुंग वंश के बाद मगध का शासनकर्ता वंश था। इस वंश की स्थापना वासुदेव ने की थी। वासुदेव शुंग वंश के अंतिम राजा देवभूति का ब्राह्मण अमात्य था। अंतिम शुंग राजा देवभूति के विरुद्ध षड्यंत्र कर अमात्य वासुदेव ने मगध के राज सिंहासन पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, तो हमने शुंग वंश के बारे में भी जानकारी प्राप्त की थी। मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था बृहद्रथ, उसकी हत्या करता है पुष्यमित्र शुंग और फिर शासक बनता है और फिर शुंग वंश का नाश करता है वासुदेव। अब अपन पढ़ते हैं कण्व वंश। वो वासुदेव है वो कण्व वंश की स्थापना करता है और अब पढ़ेंगे कण्व वंश के बारे में। तो कण्व वंश का संस्थापक वसुदेव या वासुदेव था। वासुदेव ने 75 ईसा पूर्व में देवभूति, जो शुंग वंश का अंतिम शासक था, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति, उसकी हत्या करता है वासुदेव और कण्व वंश की स्थापना करता है। सुदर्शन कण्व की हत्या 30 ईसा पूर्व में सिमुक सातवाहन ने करी तथा सातवाहन वंश की स्थापना करी थी। ठीक है, सिमुक सुदर्शन का अधिकारी ही था। अब देखिएगा कण्व राजवंश। शुंग वंश का अंतिम राजा देवभूति अत्यंत निर्बल तथा विलासी था। वह अपने शासन के अंतिम दिनों में अपने अमात्य वसुदेव के षड्यंत्रों द्वारा मार डाला गया था। हर्षचरित में इस घटना का वर्णन इस प्रकार दिया गया है कि शुंगों के अमात्य वसुदेव ने रानी के वेश में देवभूति की दासी की पुत्री द्वारा स्त्री प्रसंग में अति आसक्त एवं कामदेव के वशीभूति देवभूति की हत्या कर दी। विष्णु पुराण में भी इस घटना की पुष्टि इस प्रकार की गई है। शुंग वंश के राजा देवभूति को उसका अमात्य कण्व वसुदेव मारकर पृथ्वी पर शासन करेगा। वसुदेव ने जिस नवीन राजवंश की नींव डाली वह कण्व अथवा कण्वायन नाम से जाना जाता है। शुंगों के समान यह भी एक ब्राह्मण वंशी था।
वैदिक धर्म एवं संस्कृति संरक्षण की जो परंपरा शुंगों ने चलाई थी वह इस समय भी कायम रही। वासुदेव ने कुल 9 वर्षों तक राज्य किया था। कण्व वंश के शासक क्रमानुसार निम्नानुसार हैं। वसुदेव, इसने 9 वर्षों तक शासन किया। भूमिमित्र, इसने 14 वर्षों तक शासन किया। नारायण 12 वर्षों तक शासन किया। सुशर्मन 10 वर्षों तक शासन किया था। इन चारों राजाओं ने कुल मिलाकर 45 वर्ष तक राज्य किया। इनका शासनकाल 75 ईसा पूर्व से 30 ईसा पूर्व तक समझा जा सकता है। पुराणों में इन कण्व या काण्वायन राजाओं को शुंग भृत्य के नाम से कहा गया है, अर्थात जाना गया है। ये तो स्पष्ट ही है कि वासुदेव कण्व राजा देवभूति का अमात्य था, पर चारों कण्व राजाओं को शुंग भृत्य कहने का अभिप्राय शायद यह है कि नाम मात्र को इनके समय में भी शुंगवंशी राजा ही सिंहासन पर विराजमान थे। यद्यपि सारी शक्ति इन भृत्यों के हाथ में थी, यद्यपि भाई नाम के तो शुंगवंशी राजा थे, लेकिन जो शक्ति थी राज्य की वो इन भृत्यों के हाथ में ही थी। संभवतः इसीलिए कण्वों के बाद जब आंध्रों के मगध साम्राज्य पर अधिकार कर लेने का उल्लेख आता है तो ये लिखा गया है कि उन्होंने कण्व और शुंग दोनों को परास्त कर शक्ति प्राप्त की थी। किन्होंने? सातवाहनों ने। ठीक है। वायु पुराण के अनुसार सुशर्मा कण्व वंश का अंतिम शासक था। सुशर्मा अपने आंध्रजातीय भृत्य सिमुख अर्थात सिंधुक द्वारा मार डाला गया तथा इसी के साथ ही कण्व वंश की समाप्ति हुई। शकों का आक्रमण। अपने स्वामी देवभूति की हत्या करके वासुदेव ने जिस साम्राज्य को प्राप्त किया था वह एक विशाल शक्तिशाली साम्राज्य का ध्वंसावशेष ही था। इस समय भारत की पश्चिमोत्तर सीमा को लांघ कर शक आक्रांता बड़े वेग से भारत पर आक्रमण कर रहे थे, जिनके कारण न केवल मगध साम्राज्य के सुदूरवर्ती जनपद ही साम्राज्य से निकल गए थे, बल्कि मगध के समीपवर्ती प्रदेशों में भी अव्यवस्था मच गई थी। वासुदेव और उसके उत्तराधिकारी केवल स्थानीय राजाओं की हैसियत रखते थे। उनका राज्य पाटलिपुत्र और उसके समीप के प्रदेशों तक ही सीमित था। तो इस वीडियो में हमने कण्व राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त की और आपको आगे सातवाहनों के बारे में भी जानकारी मिलेगी। तो आपने यदि हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। बेल आइकन दबाएं, नए नोटिफिकेशन मिलेंगे जिससे आपको परीक्षा में तैयारी करने में सहयोग प्राप्त होगा। और यदि कोई भी त्रुटि हमारे YouTube channel India old days में आपको मिले या लगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं ताकि हम सुधार करें। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।